ये देखिए, माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितना प्यारा लग रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम तैयार करेंगे सॉफ्ट स्पॉन्जी मार्बल केक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम नीचे बिछाने के लिए बटर पेपर काटते हैं। ये मेरे पास बटर पेपर है। सबसे पहले आपने इसको ऐसे फोल्ड करना है, बराबर आपका ये फोल्ड होना चाहिए। फिर ये जो एक्स्ट्रा पार्ट होगा वो आपने काट देना है। इसको अब हमने इस तरह काट लिया। फिर हम इसको सीधा खोलेंगे और एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे बराबर, फिर एक बार ऐसे फोल्ड करके फिर जो आपकी बंद वाली साइड होगी, जहाँ पे दो साइड्स होंगी, वहाँ को आपने इसको फोल्ड करना है इस तरह, फिर एक बार फोल्ड करना है। अब ये आपका तैयार है। अब हमने इसके दरमियान में मोल्ड के रख के तो इसका साइज़ कर लेना है। ये मेरा इतना इतना आ रहा है तो मैं ये इतना फुल रख लूँगी क्योंकि थोड़ा सा साइड पे भी आना चाहिए। अब हम इसको खोलते हैं। ये देखें, ये बटर पेपर हमारा काट गया। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद आपने इसको अच्छी तरह फैला लेना है। साइड्स पे भी आपने मोल्ड के लगाना है और नीचे भी। अब हम बटर पेपर ऊपर रखेंगे। मैंने इसके दरमियान में काट के बटर पेपर रखा और इसकी साइड्स पे ऐसे काट देंगे। इसके ऊपर फिर से ऑयल वाला ब्रश फेर देंगे। मेरे ब्रश पे ऑयल लगा हुआ था, मैंने यही फेर दिया। अगर आपके ब्रश पे ना लगा तो आप ऑयल थोड़ा सा डाल लें। अब अंडों को अच्छी तरह बीट कर लेंगे। मैं हैंड बीटर से कर रही हूँ, अगर आपके पास इलेक्ट्रिकल बीटर हो तो आप उससे भी कर सकते हैं। अब हम अंडों में एक कप ऑयल शामिल करेंगे। इसको भी डाल के अच्छी तरह बीट कर लें। एक चम्मच बेकिंग पाउडर डाल लेंगे।
इसको भी डाल के आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। ये मैंने वनीला एसेंस लिया है, इसके तीन से चार कतरे डालने हैं। इसको भी डाल के मिक्स कर लेंगे। आपने इसको ज़्यादा मिकदार में नहीं लेना, वरना जो हमारा केक है वो कड़वा हो जाएगा। ये मैंने एक कप चीनी ली है, पीसी हुई है, ये देखें। अब इसको हम थोड़ा थोड़ा शामिल करके तो मिक्स करेंगे। आपने एकदम डाल के मिक्स नहीं करना, वरना इसके अंदर गुठलियाँ बन जाएगी। ये मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है। अब हम इसको थोड़ा थोड़ा छान कर डालेंगे और मिक्स करे जाएंगे। आपने इसको एकदम डाल के सारा मिक्स नहीं करना, वरना इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। ये डाल के हमने एक तरफ को ही मिक्स करना है। देखिए मैं शुरू से ही इस तरफ को घुमा रही हूँ तो अभी भी मैं इसी तरफ को घुमा रही हूँ। अगर आप दूसरी साइड को घुमाएंगे तो ये सही मिक्स नहीं होगा। आपने इसको क्लॉकवाइज घुमाना है। ये देखें, ये मैंने पूरा डेढ़ कप मैदा डाल लिया और इसकी कंसिस्टेंसी फ्लोइंग होनी चाहिए। जब ये नीचे गिरे तो ये थोड़ी देर के लिए बैठ जाइए। देखें ऐसी कंसिस्टेंसी हो तो आपका समझें कि बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। मार्बल केक बनाने के लिए आपने केक के बैटर को दो इक्वल पार्ट्स में कर लेना है ताकि हम एक में कोको पाउडर डाल सकें। ये मेरे पास कोको पाउडर है, अब इसको हम छन्नी के ऊपर डालेंगे। मैं डायरेक्ट इसलिए नहीं डाल रही, अगर कोई लम्स होंगे तो वो इसके ऊपर ही निकल आएंगे तो उसके अंदर नहीं जाएंगे। इसको छान के ये देखें, ये हमारा चॉकलेट और ये सादा दोनों तैयार हैं। अगर आप चॉकलेट बनाना चाहते हैं तो फिर ये सारा में चॉकलेट कोको पाउडर मिक्स कर दें। अगर आप वनीला बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर कोको पाउडर ना डालेंगे तो आपका वनीला बन जाएगा। चलिए अब हम मोल्ड में सबसे पहले नीचे चॉकलेट डालते हैं। आपकी मर्ज़ी, आप पहले चॉकलेट डालें या वनीला। पहले थोड़ी लेयर चॉकलेट की आपने दरमियान में डालनी है तो ये खुद ही जो है वो फैल जाएगी। अब इसके ऊपर दूसरी जो है हम वनीला की डालेंगे इसके दरमियान में। आपने इसके दरमियान में ऐसे सारे डाली जाने हैं और ये खुद ही फैलता जाएगा। आपने इसी तरह इसके दरमियान में डाली जाने हैं दोनों फ्लेवर और ये फैलता जाएगा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए मैंने अच्छी तरह डाल लिया। अब हम इसको टैप टैप करेंगे। अब ये जो बबल्स हैं इनको हम ख़त्म करेंगे। अगर हम ये ख़त्म नहीं करेंगे तो हमारे केक में सुराख होंगे। इसी तरह अपने तमाम बबल्स ख़त्म कर लेने हैं। अब हम एक टूथपिक की मदद से इसके अंदर डिज़ाइन बनाएंगे। आपने सबसे पहले एक लाइन ऐसे लगानी है, फिर उसके बाद एक लाइन अंदर को, फिर एक बाहर को, फिर एक अंदर को। इसी तरह आपने पूरा डिज़ाइन तैयार कर लेना है। इस तरह आपका मार्बल का डिज़ाइन तैयार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 10 मिनट हो गया, मैंने कढ़ाई को प्री हीट होने के लिए रख दिया था। अब इसके अंदर केक रखेंगे। इसको आपने इस आंच पे रखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें एक घंटा हो गया। अब हम ढक्कन उठा के देखते हैं। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए कितना अच्छा ये फूल है। अब एक टूथपिक हम अंदर डालेंगे। अगर हमारी टूथपिक साफ़ आएगी इसका मतलब केक हमारा तैयार है। केक हमारा तैयार हो गया, चूल्हा बंद कर देंगे। अब ये देखिए हमने केक को 10 मिनट के लिए ढांप के रख देना ताकि ये ड्राई ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 मिनट हो गए। अब हम रुमाल उठा देंगे और इसे साइड से छुरी की मदद से अलहदा कर लेंगे। ये देखिए मैंने साइडों से उतार लिया। अब हम इसको अपने हाथ पे उल्टाएंगे। ये देखिए, अब मैं आपको बटर पेपर उतार के दिखाती हूँ। ये देखिए माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितना प्यारा लग रहा है। केक हमारा तैयार है। मैं आपको ये काट के नहीं दिखाऊंगी क्योंकि कल एकेडमी में पार्टी है तो हमने वहाँ पे काटना है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। अल्लाह हाफिज़।